आम को फलों का राजा माना जाता है क्योंकि आम का जो टेस्ट है वैसा टेस्ट किसी भी फ्रूट में नहीं आता है। लेकिन आम का सीज़न साल में एक बार ही आता है, तो आज हम कुछ ऐसा बनाएंगे जिसे आप साल भर स्टोर कर सकते हो और आम के टेस्ट के मज़े ले सकते हो। तो चलिए आज बनाते हैं आम से aam ka murabba. वैसे तो ट्रेडिशनल तरीके से अगर हम मुरब्बा बनाने जाए तो सात से आठ दिन लग जाएंगे, क्योंकि सात से आठ दिन हमें आम को धूप दिखानी पड़ती है तब जाके मुरब्बा बनता है। लेकिन आज मैं ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जो दस से पंद्रह मिनट में बन जाएगी और बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो aam ka murabba बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ले ली है कैरी। तो यहाँ पे मैंने राजापुरी कैरी ली है जो थोड़ी सी खट्टी होती है, थोड़ी सी नहीं बहुत खट्टी होती है। तो अगर आपके पास राजापुरी कैरी नहीं है तो आप कोई सी भी कैरी ले सकते हो जो खट्टी हो। तो कैरी को हमें अच्छे से छील लेना है। तो यहाँ पे मैंने कैरी को छील लिया है और अब उसे हम पीसेस में कट कर लेंगे। हमें यहाँ पे कैरी के मीडियम साइज़ के पीसेस कट करने हैं, एकदम छोटे भी कट नहीं करेंगे और बहुत बड़े भी नहीं कट करेंगे। अगर बहुत छोटे कट करेंगे तो वो एकदम से गल जाएंगे और बहुत बड़े करेंगे तो जल्दी से वो गलेंगे नहीं। तो यहाँ पे इस तरह के मीडियम साइज़ के पीसेस में हमें कैरी को कट कर लेना है। आप सोच रहे होंगे कि मुरब्बा बनाने के लिए कैरी को ग्रेड करते हैं, लेकिन आज हम कुछ न्यू स्टाइल से मुरब्बा बना रहे हैं, तो इसे हमें इस तरह पीसेस में कट कर लेना है। तो चलिए कैरी को मैंने कट कर लिया है और जो कैरी के ऊपर आम का जो पार्ट है उसे भी हमें कट कर लेना है, लेकिन कैरी के पीसेस और ये छोटे छोटे टुकड़े हम अलग रखेंगे, साथ में मिक्स नहीं करेंगे। तो चलिए अब ले लेते हैं एक पैन और पैन के अंदर मैंने तकरीबन दो ग्लास जितना पानी डाल दिया है और पानी को मैंने गर्म करने के लिए रख दिया है। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे नमक। तो नमक हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसके अंदर ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच जितना नमक लिया है। आप अगर ज़्यादा नमक खाते हो तो थोड़ा सा ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो। चलिए अब पानी में हमें उबाल आने देना है, उसके बाद ही हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तब तक हम निकाल लेते हैं मसालिया, यानी कि मसाला दानी, इसे हम गुजराती में मसालिया बोलते हैं। तो पानी में अच्छे से उबाल आ गया है और पानी के अंदर मैंने एक चम्मच जितनी हल्दी ऐड कर दी है। और अब तुरंत ही हमें बड़े पीसेस वाली कैरी को ऐड कर लेना है। कैरी के छोटे पीसेस हम अभी ऐड नहीं करेंगे, दो से तीन मिनट के बाद करेंगे, क्योंकि छोटे पीसेस को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और साथ में सब कुछ ऐड कर देंगे तो छोटे पीसेस गल जाएंगे। तो बड़े पीसेस थोड़े बहुत पक जाए उसके बाद ही हम छोटे पीसेस ऐड करेंगे। तो तकरीबन तीन मिनट के बाद मैंने छोटे पीसेस ऐड किए हैं और दो मिनट हमें इसे पकने देना है। तो तकरीबन पाँच मिनट हमें इसे पकने देना है। तो ये देखिए पाँच मिनट में कैरी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। चाकू से इसे इस तरह हम कट करके देखेंगे तो इजीली कट हो जाए तो समझ लेना है हमारी कैरी रेडी है। चलिए अब इसे हमें छान लेना है। तो यहाँ पे एक पतीली के ऊपर मैंने छलनी रख दी है और कैरी को मैंने छान लिया है।
चलिए अब ये जो पैन है मेरे पास उसी का हम वापस से यूज़ करेंगे। पैन को मैंने अच्छे से धो लिया है और अब पैन के अंदर डाल देंगे चीनी। तो यहाँ पे चीनी मैंने तकरीबन सवा दो से ढाई सौ ग्राम जितनी ली है, क्योंकि कैरी मैंने ली थी तीन सौ ग्राम और तीन सौ ग्राम में से छिलके और उसकी गुठली निकल गई, तो तकरीबन सवा दो से ढाई सौ ग्राम जितनी कैरी बच गई थी। तो जितनी कैरी हम लेंगे उतनी ही हमें चीनी चाहिए। तो अगर आप एक किलो कैरी से ये मुरब्बा बना रहे हो तो तकरीबन आपको आठ सौ ग्राम कैरी चाहिए और अगर आप पाँच सौ ग्राम से बना रहे हो तो तकरीबन आपको चार सौ ग्राम जितनी चीनी चाहिए। I hope कि आपको मेज़रमेंट समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब चीनी के अंदर डाल देंगे पानी और चीनी डूबे उतना ही हम पानी डालेंगे और चाशनी को हम पका लेंगे। तो यहाँ पे हमें एक तार की चाशनी बनानी है। एक तार की चाशनी बन जाए तब तक हमें चाशनी को पकाना है। तो आपने वीडियो में देखा उसी तरह चाशनी को चेक कर लेना है। एक तार की चाशनी बनते ही कैरी को डाल देना है चाशनी में। और ये जो नमक और हल्दी वाला पानी बच गया है उसमें कैरी की बहुत बढ़िया खटास होती है, तो इसे आप दाल या फिर सब्जी वगैरह में यूज़ कर सकते हो। तो चलिए अब निकाल लेते हैं थोड़े से मसाले। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन लौंग ले लिए हैं और दो छोटे टुकड़े दालचीनी के ले लिए हैं। अगर आपको इसका टेस्ट पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। और अब ले लेंगे तीन से चार हरी इलायची और एक चुटकी भर के ले लेंगे केसर और इन सब मसालों को हम डाल देंगे कैरी के अंदर। और अब लास्ट में एक चम्मच भर के डाल देंगे नींबू का रस, ताकि जो चीनी है उसके क्रिस्टल ना बने। चलिए अभी हमें इसे फिर से पकाना है जब तक फिर से एक तार की चाशनी बन ना जाए। तो इसे हमें मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए रख देना है। कैरी को बॉईल करते समय हमने नमक डाला था, लेकिन अभी मुझे थोड़ा सा नमक कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा नमक अभी और ऐड किया है। और अब इसे हमें मीडियम फ्लेम पे पाँच से सात मिनट के लिए पका लेना है। पाँच से सात मिनट में ये हमारा मुरब्बा रेडी हो जाएगा। तब तक हम कर लेते हैं और तैयारी। तो इसके अंदर थोड़ा सा क्रंच ऐड करने के लिए यहाँ पे हम लेंगे थोड़े से काजू और थोड़े से बादाम। आप इसे रोस्ट करके भी ले सकते हो, लेकिन मैंने ऐसे ही लिए हैं क्योंकि ये एकदम फ्रेश हैं। काजू और बादाम को हमें मीडियम पीसेस में कट कर लेना है, बहुत छोटे पीसेस नहीं करेंगे तो चलेगा। तो इस तरह मीडियम पीसेस में इसे हमें कट कर लेना है। आप चाहो तो इसके अंदर पिस्ता भी ऐड कर सकते हो। तो चलिए हमारे ड्राई फ्रूट्स भी कट हो चुके हैं और यहाँ पे आप देख सकते हो कि चाशनी गाढ़ी हो गई है। तो चलिए अब चेक कर लेते हैं फिर से कि एक तार की चाशनी बन रही है कि नहीं। चाशनी को उंगली पे लेने के बाद थोड़ी सी चाशनी ठंडी हो जाए उसके बाद ही एक तार बनता है। तो चाशनी को थोड़ी सी ठंडी होने दें, उसके बाद ही हम चेक करेंगे। तो आप देख सकते हो कि चाशनी थोड़ी सी ठंडी होने के बाद उसके अंदर एक तार बन रहा है, तो समझ लेना है कि हमारा मुरब्बा एकदम रेडी है। तो अब इसके अंदर डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हमें गैस की फ्लेम को ऑफ कर लेना है और मुरब्बे को हमें ठंडा होने देना है। एकदम रूम टेम्परेचर पे आ जाए उसके बाद ही हम इसे जार में भरेंगे। तो ये देखिए मुरब्बा रूम टेम्परेचर पे आ गया है और खाने के लिए एकदम रेडी है।
तो चलिए अब इसे भर लेते हैं एयर टाइट जार में। इसे आप बाहर पंद्रह दिनों तक और फ्रिज में एक साल तक स्टोर करके रख सकते हो। इसे कुछ भी नहीं होता है और इसका टेस्ट भी एज it is रहता है। ये टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगता है। आप इसे रोटी के साथ, पराठे के साथ, थेपले के साथ, किसी के भी साथ एंजॉय कर सकते हो। बच्चों के लंच बॉक्स में भी आप इसे आराम से दे सकते हो। जो बच्चे सब्जी नहीं खाते हैं उनके लिए तो ये बेस्ट है। तो आपको आज की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय। जय श्री कृष्ण।